हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम अभ्यास सागर का बीसवां अभ्यास करेंगे। तो इससे पहले जो उन्नीसवां अभ्यास था, उसके अंतर्गत केवल सिकंदर और साधु जो एक पाठ है, ठीक है, उसके आधार पर यहाँ पर हमने संवाद लिखने थे, जो उन्नीसवां अभ्यास है। तो उसको आप पढ़ लें, क्योंकि वो इस बार आपकी परीक्षा में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए वो पाठ मैंने नहीं पढ़ाया है, और जब वो पढ़ा नहीं है तो संवाद हम कैसे लिख सकते हैं, है ना। तो आप स्वयं उसको पढ़ें, कहानी के रूप में उसे पढ़ें और स्वयं संवाद लिखें, क्योंकि संवाद जो है अगली कक्षाओं में आपको इस तरह से लिखने के लिए आता है पाँच नंबर का, तो ये भी आना चाहिए, ठीक है। तो ये आप स्वयं कर लें। और ये अभ्यास बीस जो है, ये है आया वसंत। आया वसंत कविता है, ठीक है। वो ज्ञान सागर की कविता वो भी परीक्षा में नहीं आएगी, लेकिन अभ्यास सागर के सभी पाठ आने हैं, ठीक है। तो ये हम इसमें पढ़ेंगे विविध शब्द प्रयोग, ठीक है। अभ्यास बीस में हम पढ़ेंगे विविध शब्द प्रयोग। तो आपने देखा, वैसे भी हमने कई प्रकार के शब्द पढ़े हैं, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, है ना, समानार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, ठीक है। तो बहुत सारे शब्द हमने पढ़े हैं, उन आ, कई शब्दों का हमने वाक्यों में प्रयोग किया है, मुहावरे हमने पढ़े हैं, मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करना सीखा है, है ना। तो आज जो हम पढ़ेंगे विविध शब्द प्रयोग के अंतर्गत, आइए उसको देखें कि क्या-क्या हम इसके अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। देखिए, लेकर सुगंध बह रही पवन, हरियाली छाई है बन बन, सुंदर लगता है घर आँगन, है आज मधुर सब दिग दिगंत, आया वसंत आया वसंत। तो ऊपर दी गई कविता की पंक्तियों में जो बन शब्द का दो बार बन बन प्रयोग हुआ है, इससे भाषा प्रभावशाली बनती है और अर्थ को बल मिलता है। नीचे कुछ इसी प्रकार के शब्द युग्म दिए गए हैं, इनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। ये कविता के ही ये शब्द हैं, ऐसे शब्दों को हम कहते हैं शब्द युग्म, ठीक है, जोड़ा, ठीक है। तो जन जन, तो इनका हमने वाक्यों में प्रयोग करना है। ये मैंने अपनी तरफ से किया हुआ है, लेकिन आप अपने अनुसार कोई भी वाक्य प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन सही होना चाहिए। जैसे मैंने किया है जन जन, भारत के जन जन में देश प्रेम की भावना है, है ना। युग युग, इस तरह से शब्दों से क्या होता है, भाषा प्रभावशाली बनने के साथ साथ उसको बल भी मिलता है, अर्थ को बल मिलता है, ठीक है ना। जैसे हम कई बार कहते हैं मैं काम कर कर के थक गया या थक गई, तो हम उस बात को बल दे रहे हैं कि काम कर कर के, ठीक है, थक गया या थक गई, मैं चल चल के थक गया, तो हम उसको बल दे रहे हैं, ठीक है।
युग युग, बड़े बुज़ुर्ग युग युग जियो का आशीर्वाद देते हैं, है ना? खुशी खुशी, हमें खुशी खुशी जीवन जीना चाहिए। कली कली, बगीचे की कली कली महक रही है। नई नई, मुझे नई नई जगह घूमना बहुत पसंद है है ना? इसी तरह से आप अपने अनुसार भी वाक्य बना सकते हैं, ठीक है? अच्छा दूसरा प्रश्न है, नीचे मिलते जुलते अर्थ वाले शब्द युग्म दिए गए हैं, इनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो आप देख रहे हैं, पहले जो हमने शब्द युग्म पढ़े, वो एक जैसे शब्द थे, ठीक है? लेकिन ऐसे भी शब्द युग्म आपने देखे होंगे, जैसे घर आँगन, है ना? खेती बाड़ी, ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं, घास फूस, ठीक है? चाय वाय भी करते हैं कई बार, इस तरह के वाक्यों का भी प्रयोग करते हैं, जिस एक का मतलब होता है, दूसरे का मतलब नहीं होता है, ठीक है? तो ये शब्द युग्म देखिए मिलते जुलते अर्थ वाले, ठीक है? घर आँगन, हमें अपना घर आँगन साफ रखना चाहिए। खेती बाड़ी, किसान खेती बाड़ी करते हैं। घास फूस, गाय घास फूस खाती है, ठीक है? अगला प्रश्न देखेंगे तीसरा, तो नीचे दिए गए उल्टे अर्थ वाले शब्द युग्मों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो हम ऐसे उल्टे अर्थ वाले शब्द युग्मों का भी प्रयोग करते हैं, अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में भी हम करते हैं ऐसे शब्दों का प्रयोग। जैसे, ठीक है, इसे तो बहुत सच झूठ बोलने आता है, है ना? इधर उधर की बातें मत करो। कई बार हम कहते हैं ना ऐसे, देश विदेश की यात्रा करना कितना अच्छा लगता है, अरे ज़रा दाएँ बाएँ देखकर सड़क पार करना, ठीक है? तो इस तरह के शब्दों का प्रयोग हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी करते हैं। तो देखिए कितने प्रकार के शब्द युग्म हमने पढ़ लिए, एक जैसे शब्दों वाले शब्द युग्म, फिर मिलते जुलते अर्थ वाले शब्द युग युग्म, फिर उल्टे अर्थ वाले शब्द युग्म। देखिए सच झूठ है ना, उल्टे अर्थ वाले। सच झूठ कहना आजकल आम बात है। इधर उधर, हमें कूड़ा इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, है ना। बाकी मैंने कहा हमें इधर उधर की बातों में ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। तो इस तरह से भी आप कोई भी वाक्य बना सकते हैं। देश विदेश, इंटरनेट पर देश विदेश की खबरें हमेशा मौजूद रहती हैं। दाएं बाएं, सड़क पार करते समय हमें दाएं बाएं देखना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गए हमारे कौन से उल्टे अर्थ वाले शब्द युग्म। फिर प्रश्न चार है, नीचे दिए गए शब्दों के सामने क्या करना है, उनके समान अर्थ वाले शब्द छांट कर लिखने हैं। तो यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। तो पल का मतलब होता है क्षण, फूल, पुष्प, मधुर, मीठा, कोकिला, कोयल, भौरा, भ्रमर, गान, गीत। ठीक है, तो ये हमारे कौन से हो गए? समान अर्थ वाले शब्द। ठीक है, तो आज आप आपने क्या करना है, प्रश्न पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा अभी लिखने का काम आपने करना है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ प्रस्तुत होंगे। Till then bye and thank you.